दोस्तों, मैं आपका उत्तम सर, आप सभी को आपके ही अपने YouTube channel smart study class nine ten में स्वागत करता हूँ। और जैसे कि थंबनेल से ही पता चल रहा है कि आज का जो मेरा वीडियो है वह पदार्थ की जो अवस्था है, ठीक है, उसका PART2 है। तो चलिए समय को न बर्बाद करते हुए सीधे क्वेश्चन नंबर छब्बीस पे आते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस, निम्नलिखित में से कौन से ऊर्ध्वपातन कर सकता है? देखिए इसमें पूछ रहा है कि ऊर्ध्वपातन पदार्थ इनमें से कौन बोला है। तो ऊर्ध्वपातन किसको कहते हैं? जो सीधे सॉलिड से क्या हो जाता है, गैस में आ जाता है, अर्थात जो ठोस से क्या हो जाता है, सीधे गैस में बदल जाते हैं, ठीक है। तो इनमें से कौन होगा? अमोनियम क्लोराइड, ये तो मेरा होगा ही, ठीक है। N H four C L ये तो होगा ही, आपका कपूर भी होगा, आपका अमोनियम क्लोराइड भी होगा, कपूर भी होगा, नेफ्थेलिन भी होगा। तो इनमें से सभी क्या हो जाएगा, ऊर्ध्वपातन, ऊर्ध्वपातित पदार्थ हो जाएगा, ठीक है। सूक्ष्म बर्फ, बर्फ किसे कहा जाता है? देख लीजिए सूक्ष्म बर्फ किसको बोलते हैं हम लोग? मीथेन गैस को, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को, नाइट, नाइट्रस ऑक्साइड को कि नाइट्रिक ऑक्साइड को बोलते हैं। तो सूक्ष्म बर्फ, बर्फ बोला जाता है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को, ठीक ना। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का हम लोग क्या कहते हैं? सूक्ष्म बर्फ, सी ओ टू को, ठीक है। इसका निर्माण कैसे किया जाता है? मान लीजिए जो सी ओ टू होता है जनरली एक गैस है, तो क्या होता है, यह ठोस अवस्था में होता है, ठीक है। आपका गैस अवस्था में होता है। सी ओ टू क्या है, एक प्रकार का गैस है, तो ये गैस अवस्था में होता है। जब इसको हाई प्रेशर, जब प्रेशर क्या जाता है, बहुत बढ़ाया जाता है, प्रेशर बहुत बढ़ा दिया जाता है, इस समय क्या हो जाता है, यह जो गैस है वह किसमें बदल जाता है, सीधे ठोस में बदल जाता है। इस प्रकार क्या होता है, सूक्ष्म बर्फ का निर्माण होता है। चलिए गैस को द्रव में बदला जा सकता है। गैस को द्रव में कैसे बदल सकते हैं हम लोग? ताप को बढ़ाकर, ताप को घटाकर, ताप को बढ़ाकर और दाब बढ़ाकर, ताप घटाकर, दाब घटाकर, ताप बढ़ाकर। तो गैस को द्रव में तभी बदल सकते हैं जब आप क्या कीजिएगा, दाब को बढ़ा दीजिए और ताप को क्या कीजिए, घटा दीजिए। तो दिन तो देखिए इनमें से कोई ऑप्शन है जिसमें दाब बढ़ रहा है और ताप घट रहा है? हाँ, यहाँ से ऑप्शन नंबर थ्री पे क्या हो रहा है, देख लीजिए, दाब बढ़ रहा है और ताप क्या हो रहा है, घट रहा है। तो इस प्रकार से हम लोग क्या कर सकते हैं, द्रव गैस को द्रव में बदल सकते हैं। दाब का ऐसा मात्र क्या है? तो दाब का ऐसा मात्र क्या होता है, पास्कल। अगर आपको पास देखिए दाब बराबर क्या होता है, force per acting in unit area, force बटा एरिया होता है। तो फोर्स का क्या होता है, न्यूटन, और एरिया के क्या होता है, मीटर स्क्वायर। तो न्यूटन पर मीटर भी हो सकता है, लेकिन इसका खोज पास्कल ने किया था, इसलिए इसका ऐसा मात्र क्या बोला जाता है, पास्कल। अगर आपको पूछा है कि वन पास्कल में कितना होगा, तो वन पास्कल बराबर one newton, newton per metre square के बराबर होगा। वन एटीएम, एटीएम का मतलब होता है एटमॉस्फेरिक, ठीक है ना, प्रेशर, वह जो किसके बराबर होता है, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है मेरा, वो ऑप्शन नंबर देखिए three, one point zero one into ten का पावर फाइव पास्कल के बराबर होता है।
कथनांक से कम तापमान पर द्रव्य के वाष्प में बदलने की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? देख लीजिए, कथनांक से, कथनांक का मतलब होता है उसका बॉइलिंग से नीचे। जैसे जनरली पानी का जो होता है वो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? सौ डिग्री सेंटीग्रेड होता है। लेकिन सौ डिग्री से नीचे अगर मान लीजिए कोई क्या हो रहा है, वाष्प में बदल जा रहा है, तो इस प्रकार की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? वाष्पीकरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वाष्पीकरण। ठीक है, तो कथनांक से कम तापमान पर द्रव्य के वाष्प में बदलने की प्रक्रिया का हम लोग क्या बोलते हैं? वाष्पीकरण बोलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला, निम्नलिखित में से कौन से एक सतह पर होने वाली घटना है? तो सतह पर होने वाली घटना आपका क्या होता है? वाष्पीकरण। ठीक है, वाष्पीकरण क्या होता है? सतह पर होने वाली घटना होती है। निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तन करके वाष्पीकरण की दर को बढ़ा सकते हैं? तो सतह का क्षेत्रफल को घटाकर नहीं, सतह का क्षेत्रफल का बढ़ा दीजिएगा तभी वाष्पीकरण बढ़ेगा। ताप को कम करके, ताप को बढ़ाना पड़ेगा तभी क्या होगा? वाष्पीकरण बढ़ेगा। वायु की गति को कम करके, वायु की गति भी बढ़ाना पड़ेगा तभी आपका वाष्पीकरण बढ़ेगा। हाँ, लेकिन आर्द्रता में अगर हम कमी कर देते हैं, ठीक है, आर्द्रता मतलब क्या होता है? जो हवा में उपस्थित जो जल वाष्प होता है, जल वाष्प होता है, उसी को हम लोग आर्द्रता बोलते हैं। ठीक है, तो अगर आर्द्रता में कमी कर देते हैं तो क्या हो जाएगा? उस समय वाष्पीकरण की दर बढ़ सकता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, नाखून की पॉलिश को हटाने वाला द्रव्य क्या है? तो एसीटोन। एसीटोन एक ऐसा पदार्थ है जो सीधे क्या करता है? नाखून की पॉलिश को हटा देता है। शीतलता का कारण क्या होता है? तो शीतलता का कारण एक ही होता है, वो क्या होता है? वाष्पीकरण। वाष्पीकरण के फलस्वरूप ही हमें शीतलता का प्रदान होता है। ठीक है, जैसे घड़े का पानी, सूती वस्त्र, कूलर, ठीक है, इस सब में क्या होता है? शीतलता जो प्रदान होता है वो किसके कारण होता है? वाष्पीकरण के कारण ही होता है। चलिए, पदार्थ की चौथी अवस्था कौन है? तो पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है? प्लाज्मा है। ठीक है, इसका खोज किसने किया था? इरविन ने किया था। इरविन, इसका खोज किसने किया था? इरविन ने किया था। कब किया था? 1920 को किया था। ठीक है ना, कब किया था? 1920, 1920 को किया गया था। ठीक है, इसका निर्माण कैसे होता है? इसका निर्माण, इसका निर्माण के लिए क्या किया जाता है? जो अनिकृत गैस है उसको क्या होता है? ठीक है, बहुत टेम्परेचर तक क्या किया जाता है उसको, मतलब गर्म किया जाता है, बहुत मतलब अधिक टेम्परेचर पर क्या हो जाता है, इसको गर्म किया जाता है, तभी क्या होता है, प्लाज्मा का निर्माण होता है। ठीक है, इसका अगर आपको पूछा जाए तो इरविन ने इसका खोज किया था 1920 में किया था। इसका निर्माण कैसे होता है? जब इसको क्या जाता है, गैस जो होता है ना, गैस को बहुत ज़्यादा किया जाता है, इसको गर्म किया जाता है, बहुत अधिक गर्म किया जाता है, तब क्या हो जाता है, चौथ पदार्थ के चौथे अवस्था का निर्माण होता है। चलिए, सितारों में प्लाज्मा बनने का कारण क्या है? तो देख लीजिए, अभी बता दिए, जो सितारों में जो प्लाज्मा बनने का कारण क्या है? उच्च तापमान। अभी बता दिए कि तापमान के कारण क्या होता है, प्लाज्मा का निर्माण होता है।
जब प्लाज पदार्थ प्लाज्मा अवस्था में होता है तब उसका कण डैश के रूप में होता है। तो क्या होता है? आयनीकृत गैस के रूप में होता है। अभी बता दिए हम इससे पहले। तो प्लाज्मा जब भी होगा तो क्या होगा? उसका जो कण होगा आयनीकृत गैस के जैसा होगा, तो उसमें आयन आ जाएगा, ठीक है। फ्लोरोसेंट ट्यूब के अंदर हीलियम गैस और नियॉन बल्ब के अंदर डैश गैस भरी होती है। तो देखो फ्लोरोसेंट ट्यूब के अंदर अगर आपको बोला जाए तो फ्लोरोसेंट ट्यूब के अंदर हीलियम गैस भरा जाता है, लेकिन नियॉन गैस के अंदर अगर आपको बोला जाए नियॉन बल्ब के अंदर तो उसमें क्या भरा जाता है? नियॉन गैस भरा जाता है, ठीक है। तो फ्लोरोसेंट ट्यूब से हो गया हीलियम और नियॉन के बल्ब के अंदर भरा जाएगा नियॉन गैस। इनमें से कौन सा, इनमें से कौन सा पदार्थ फ्लोरोसेंट ट्यूब और नियो बल्ब में उपस्थित गैस की प्रकृति के आधार पर एक विशेष रंग के साथ चमकता है? तो इनमें से क्या हो जाएगा? प्लाज्मा। प्लाज्मा के कारण क्या होता है? फ्लोरोसेंट ट्यूब और न्यून जो नियॉन बल्ब होता है उसमें जो गैस होता है वो चमकता है। किसके कारण? प्लाज्मा के कारण। तो डैश के कारण सूर्य और सितारों में चमक होती है। तो सूर्य और सितारों में चमक होने का कारण क्या है? प्लाज्मा, ठीक है ना। प्लाज्मा क्या हो जाएगा? सूर्य और तारों में चमक होने का कारण है। हालांकि जो सूरज और तारा जो बना होता है वो नाभिकीय संलय द्वारा हाइड्रोजन और हीलियम से ही मिलकर बना होता है, लेकिन अगर आपको चमक के बारे में पूछा जाए तब कभी भी इस सब दोनों में टिक मत कीजिए। इसमें क्या हो जाएगा? प्लाज्मा होगा। इसमें क्या होगा? प्लाज्मा। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने पदार्थ की पांचवी अवस्था की गणना की थी? देख लीजिए, पांचवी अवस्था की जो खोज किया था वह सत्येंद्र बोस ने किया था और अल्बर्ट आइंस्टाइन ने, इसलिए इसका नाम क्या दिया गया? बोस आइंस्टाइन, ठीक है। कब किया गया था? 1924 से लेकर 25 तक। अच्छा, इसका निर्माण कैसे होता है? मान लीजिए जो गैस है उसका एक लाख पार्टिकल्स में से क्या करेंगे हम, एक एक पार्टिकल्स को निकाल देंगे और क्या करेंगे, माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या करेंगे, इसको ठंडा कर देंगे। माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या करेंगे, ठंडा कर देंगे, ठीक है। जिस समय क्या हो जाएगा, उसका जो गैस, गैस का जो मोशन होता है, ठीक है, गति, वो क्या हो जाता है, मोशन लेस हो जाए। जैसे इस टेम्परेचर पर क्या करेंगे, उसको ठंडा करेंगे। उसी के फलस्वरूप क्या होगा, आपका पदार्थ के पांचवी अवस्था, जिसको बोला जाता है बोस आइंस्टाइन, क्योंकि सत्येंद्र बोस और अल्बर्ट आइंस्टाइन ने 1924 से 1925 के सेशन में क्या किया था, इसके बारे में इसकी खोज की था, इसलिए इसका नाम दिया गया है बोस, ठीक है ना, आइंस्टाइन। तो यह क्या है, पदार्थ की चौथी अवस्था। इसका निर्माण कैसे होगा ना, क्या कीजिएगा, एक लाख गैसों में से मान लीजिए कोई गैस है, उसका एक लाख भाग में से एक कण को निकालिएगा, एक पार्टिकल्स को निकालिएगा और उसको क्या कीजिएगा, माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर ठंडा किया जाएगा, ठीक है। जिस समय क्या हो जाएगा, उस गैस का जो कण है उसका गति क्या हो जाएगा, एकदम ख़त्म हो जाएगा। उसी, उसी को हम लोग क्या कहेंगे, पदार्थ की पांचवी अवस्था, जिसको बोस आइंस्टाइन कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन पाते हैं।
निम्नलिखित में किस वैज्ञानिक ने पदार्थ की पांचवी अवस्था की गणना की थी? बता दिए सत्येंद्र बोस ने और अल्बर्ट आइंस्टाइन ने भी किया था। वायु के घनत्व के एक लाख भाग जिसमें कम घनत्व वाले गैस को बहुत ही डैश ताप पर करके बोस आइंस्टीन कंडेंसेशन प्राप्त किया जाता है। बहुत क्या किया जाता है उस पर, ठीक है ना, कम ताप पर ठंडा करके क्या किया जाता है, बोस आइंस्टीन प्राप्त किया जाता है। कितना ताप पर अगर बोला जाए तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, इतना ताप पर इसको ठंडा किया जाएगा। 300 केल्विन तापमान सेल्सियस पैमाने पर कितना होता है? तो देख लीजिए आपको सेंटीग्रेड में लाना है तो सेंटीग्रेड में लाने लाने के लिए क्या कीजिएगा, 300 से ये दो सौ तिहत्तर को घटा दीजिए, जो भी केल्विन में दिया हुआ है उसका मान को दो सौ तिहत्तर से घटा दीजिए तो आपको कितना मिल जाएगा, सत्ताईस। तो ऑप्शन नंबर मेरा कितना हो जाएगा, सत्ताईस सी। ठीक है, अगर आपको मान लीजिए केल्विन में पूछा जाता है तो उसमें क्या करते हैं, दो सौ तिहत्तर जोड़ देते हैं। सेंटीग्रेड पूछ रहा है इसलिए दो सौ तिहत्तर क्या कीजिए, जो केल्विन पैमाना है उससे माइनस कर दीजिए। ठीक है, आपको मिल जाएंगे सेंटीग्रेड पैमाना। वायुमंडलीय दाब पर बर्फ का गलनांक कितना होता है? बर्फ का रहा है कितना डिग्री पर गलना स्टार्ट होता है? तो बर्फ जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या होता है, गलना स्टार्ट कर देता है। जीरो डिग्री, जीरो डिग्री जल की भौतिक अवस्था क्या होगा? जीरो डिग्री पर जल, जल की कह रहा है भौतिक अवस्था क्या होगा? जो मतलब जल का जो रूप होगा वो कैसा होगा? ठोस होगा। ठीक है, क्या होगा? ठोस। या देखिए इसमें द्रव भी हो सकता है, जीरो डिग्री पर वो पिघलना भी तो स्टार्ट करता है, तो क्या होगा? ठोस द्रव दोनों होगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ से मेरा क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठोस द्रव दोनों हो सकता है। ठीक है, दाब बढ़ाने से, देखिए दाब बढ़ाने से बर्फ़ का गलनांक क्या होता है, दाब जनरली हम लोग बढ़ा देते हैं तो उसमें क्या होता है, बर्फ़ का गलनांक घट जाता है। इसलिए देखिएगा कुल्फी उल्फी का जो, ठीक है, उसमें जो होता है बेचने वाले उसको क्या करता है, उसको दबा के रखता है ताकि दाब बढ़ाया जा सके और बर्फ़ का गलनांक क्या हो जाए, घटाया जा सके। बर्फ़ एक, एक, एक ऐसा चीज़ है जो दाब बढ़ाने पर क्या होता है, उसका गलनांक घटता है, बाकी चीज़ का दाब बढ़ाने पर उसका गलनांक भी बढ़ेगा। ठीक है, अशुद्धि मिलाने पर बर्फ़ का गलनांक क्या होता है? अशुद्धि अगर आप मिला दीजिए तो घट जाएगा उसका। ठीक है, निश्चित ताप पर द्रव का ठोस में बदलना क्या कहलाता है? निश्चित ताप पर ठोस का द्रव में बदलना क्या कहलाता है? देख लीजिए, जो द्रव है वो गैस में बदल जा रहा है, सॉरी द्रव जो है ठोस में बदल जा रहा है, उस प्रक्रिया का हम लोग क्या कहते हैं, हिमीकरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हिमीकरण। और जिस ताप पर ऐसा होता है उसका हम लोग क्या कहते हैं, हिमांक बिंदु। हिमांक बिंदु, जिसको क्या बोला जाता है, फ्रीजिंग पॉइंट। ठीक है ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्रीजिंग पॉइंट।
चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन, जिस ताप पर हिमीकरण की घटना होती है उसे क्या बोलते हैं? देखिए अभी बता दिया हम, उसको क्या बोलते हैं? हिमांक बिंदु बोलते हैं। ठीक है, तो आशा है कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अगर आप स्मार्ट स्टडी से पर अगर आपको लगा हुआ है तो वीडियो को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम वीडियो जैसे आपको प्रोवाइड करा सकें। ठीक है, धन्यवाद।